OnePlus me Floating Notification Band Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आपको पता ही होगा, अगर आपको कोई मैसेज कर देते हैं तो उनका जो मैसेज है वो यहाँ पे फ्लोट करते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से बैनर यहाँ पे निकल के आ जाते हैं और दोस्तों आपको पूरा जो मैसेज है वहीं पर दिख जाते हैं आपके बैनर पे फ्लोटिंग नोटिफिकेशन की मदद से। ये एक दोस्तों पॉपअप नोटिफिकेशन भी कहते हैं। तो दोस्तों इसको कैसे बंद करना है आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही बताने वाला हूँ, ठीक है। अगर आपको पसंद नहीं है ऐसा बैनर शो करना या फिर आपके नोटिफिकेशन फ्लोट करना आपके नोटिफिकेशन बार में, अगर आपको ये चीज़, ये चीज़ पसंद नहीं है तो आप इसको बंद कर सकते हैं। चलिए वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही अभी अभी आपने यहाँ पे देखा एक फ्लोटिंग नोटिफिकेशन मुझे शो करके गया है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर फ्लोट करते हैं। अभी दोस्तों इसको बंद करने के लिए आपको जाना है सेटिंग, उसके बाद आपको मिलेगा इस तरीके का ऑप्शन। तो आपको दोस्तों क्या करना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है, ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करना है और उसके बाद जिस भी, अ, एप्लीकेशन का, जिस भी एप्लीकेशंस का यहाँ पे आपको अगर, अ, फ्लोटिंग नोटिफिकेशन बंद करना है उस एप्लीकेशन पे जाना है, उसके बाद नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। अभी दोस्तों डिसीजन आपके साथ में होगा क्योंकि आप ऑल चैट्स में काम करना चाहते हैं या फिर ग्रुप नोटिफिकेशंस या फिर मैसेज नोटिफिकेशंस, ठीक है। तो आपको किस चीज़ का फ्लोटिंग नोटिफिकेशन नहीं चाहिए। व्हाट्सएप में दोस्तों ग्रुप और मैसेज का ही होते हैं, तो मैंने मैसेज का भी बंद कर दिया है पॉपअप ऑन स्क्रीन, क्योंकि दोस्तों फ्लोट यहाँ पे नहीं करेगा, ठीक है। इसको बंद करने से ग्रुप के लिए भी मैंने बंद कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप फ्लोटिंग नोटिफिकेशन बंद कर सकते हैं। अभी दोस्तों और देखते हैं कोई ऑप्शन यहाँ पे है या नहीं है। ओके, तो हम जाते हैं यहाँ पे फ़ोन पे पर नोटिफिकेशन क्लिक करते हैं और उसके बाद दोस्तों ऑर्डर ऑफर एंड अनाउंसमेंट का देख लेते हैं। यहाँ पे इसका ऑप्शन जो है, यहाँ पे दोस्तों पॉपअप का ऑप्शन तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों ये जो है, अ, बैंकिंग का काम करते हैं तो उसके वजह से भी हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे चेक करेंगे इंस्टाग्राम का। तो इंस्टाग्राम का यहाँ पे दोस्तों हम जाके नोटिफिकेशन ऑन करते हैं और इंस्टाग्राम डायरेक्ट मैसेज या फिर डायरेक्ट रिक्वेस्ट देखते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑन कर रखा है, ठीक है, इंस्टाग्राम डायरेक्ट भी ऑन है। तो इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ। इसको बंद करते ही मेरा स्क्रीन पे इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन पॉपअप बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है फ्लोटिंग नोटिफिकेशन बंद कर सकते हैं अपने वन प्लस की डिवाइस में। कोई भी एप्लीकेशन हो उसके आप बंद कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों सेटिंग। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.
এ বেশি ভালো লাগে।